हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे थे chapter one nutrition plant यानी पादपों में पोषण, और पहले पार्ट में हमने पढ़ा था ऑटोट्रॉपिक और हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition और फोटोसिंथेसिस के बारे में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, प्लांट्स में Nutrition के आगे की बातों को बा-, जानने की कोशिश करते हैं। तो जब हम आगे बढ़ेंगे हमें पता चलेगा कि प्लांट्स में अदर मोड ऑफ Nutrition भी होते हैं। अदर मोड ऑफ Nutrition से मतलब है कि खाली ग्रीन लीव्स ही खाना नहीं बनाती, कुछ ऐसे प्लांट्स भी हैं जो अपना खाना खुद नहीं बना सकते, डिपेंडेंट होते हैं किसी दूसरे पे। तो इसी तरह के मोड ऑफ Nutrition में सबसे पहला मोड ऑफ Nutrition हमें पढ़ना है बच्चों, पैरासाइटिक या परिजीवी। ये आते हैं आपके, आपके पूरे के पूरे हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition में, क्योंकि ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition में तो वही आएँगे जो ख-, अपना खाना बना सकते हैं, यानी स्वपोषी में केवल वो आएँगे जो अपना खाना खुद बना सकते हैं, बाकी सारे आएँगे हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition या विषमपोषी प्रणाली में बच्चों। तो जैसे मनुष्य होता है वैसे ही कुछ अन्य प्राणियों के साथ साथ पौधे भी ऐसे होते हैं जो अपना खाद्य खुद नहीं बना सकते, तो उनको बनाने के लिए क्या है, दूसरे पर डिपेंड रहना पड़ता है। तो इसमें एक सबसे पहला नाम आता है अमरबेल या कॉस्केटा का। होता यह है कि इसमें क्लोरोफिल नहीं होता, तो क्लोरोफिल ना होने के कारण क्या होता है कि ये अपना खाना खुद नहीं बना सकती, इसलिए क्या करती है ये कि ये एक दूसरे पौधे पर अपनी पूरे पूरे जाल को बिछाती है। उस पर जैसे रस्सी के, के ऊपर सांप लपेटता है ना बच्चों, वैसे ही पूरी पूरी ये अमरबेल उसके ऊपर चढ़ती चली जाती है, गोल घूमते घूमते ऊपर चली जाती है। और फिर क्या होता है, ये उसी से अपना भोजन ग्रहण करती है। चाहे तो आप इसे पढ़ करके आसानी से समझ भी सकते हैं कि ये अपना भोजन उस पादप से प्राप्त करती है जिस पर वह आरोहित होती है। जिस पर आरोहित होती है वह पादप परपोषी कहलाता है। अब क्योंकि अमरबेल जैसे पादप परपोषी की अमूल्य पोषकों को स-, से वंचित कर देते हैं, इसे ये परजीवी कहते हैं। यानी it does not have chlorophyll and it takes readymade food from the plants on which it is climbing. The plant on which it climbs it's called host. Cuscuta is called parasite. यानी जिस प्लांट पे वो रहते हैं उस पे होस्ट या परपोषी कहलाते हैं, और जिस जो प्लांट रह रहा है वो कहलाता है पैरासाइट या परजीवी। बच्चों एक फिगर दी हुई है यहाँ पे, आप देखेंगे तो आपको थोड़ा अंदाजा लग जाएगा बच्चों। अब ये तो बात हुई प्लांट्स का प्लांट से इंटरेक्शन होकर के किसी तरीके से काम चल रहा है, लेकिन कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, इंसेक्ट्स को खाते हैं। इंसेक्टिवरस प्लांट्स वो कहलाते हैं बच्चों। इंसेक्टिवरस प्लांट में आपने एग्जांपल में देखा होगा पिचर प्लांट और वीनस फ्लाई प्लांट, जिसे हम घटपर्णी पादप और वीनस फ्लाई ट्रैप भी कहते हैं बच्चों।
अब जब इनकी बात आती है तो इनमें क्या होता है बच्चों, एक ऊपर का स्ट्रक्चर होता है और एक नीचे बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है। जैसे ही कोई इंसेक्ट इस पे आता है तो वो ट्रैप हो जाता है और ये ढक्कन बंद होने के कारण वो अंदर चला जाता है। अंदर जाने के बाद क्या होता है, उसमें पूरा डाइजेस्टिव जूसेस उसे पूरा पूरा डाइजेस्ट डाइजेस्ट कर लेते हैं, जैसे कि हमारे ह्यूमन में डाइजेशन होता है स्टमक में। और जब वो पूरा डाइजेस्टिव पूरा पूरा डाइजेशन खत्म हो जाता है तो वो इसी के थ्रू बाहर फेंक दिया जाता है, यानी बचा हुआ सीधा सीधा पार्ट बाहर फेंक दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है। The plants whose pitcher like और jug like structure is modified part of leaf as it shown in the picture. यानी कि ये जो पूरा पूरा पार्ट है, ये जो बता रहे हैं, ये कैसा है बच्चों, ये पादप का जो लीफ वाला पत्तियों वाला भाग है, हरे रंग की पत्तियों वाला भाग, वो मॉडिफाई होकर के बना हुआ है। ठीक है, the apex of leaf forms a lid which can open and close the mouth of the pitcher. ये जो ऊपर का ढक्कन है ये क्या है, लीड है उसकी, जिससे वो क्लोजिंग और बंद होना, खुलना और बंद होना उसका आसानी से कंट्रोल हो सकता है। अब inside the pitcher there are hair which are directed downwards. When the insect land on the pitcher the lid closes and traps insect gets entangled into the hair. यानी इसके अंदर क्या होता है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर, बहुत सारे हेयर जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, जैसे कि हमारे विलाई, जो स्टोमक की के बाद जब आता है हमारा इंटेस्टाइन में विलाई जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, वो क्या करते हैं, सारे के सारे डाइजेस्टिव जूसेस का एक्शन करते हैं और अंदर की साइड में जब ट्रैप हो जाता है कोई इंसेक्ट, उसे अंदर की साइड में और धकेलते रहते हैं। ठीक है, तो hence the insect can not move out, the insect is digested by the digestive juices and its nutrient are absorbed by the pitcher. Some insect eating plants are called insectivorous plant, example pitcher plant, Venus fly trap. यानी कि ये क्या होता है, नीचे जाते जाते उस-, उसमें पूरा पूरा डाइजेस्टिव जूसेस एक्ट करते हैं और उसे पूरे पूरे प्लांट को डाइजेस्ट कर देते हैं और धीरे धीरे वो पूरा पूरा जो इंसेक्ट है वो मर करके ख़त्म हो जाता है। उसमें से डाइजेस्टिव जो चीज़ें होती है बेसिक जरूरी जरूरी वो निकाल ली जाती हैं और बाद में से थ्रो आउट कर देता किया जाता है बॉडी से। इस तरह के प्लांट्स को हम क्या कहते हैं, इंसेक्टिवरस प्लांट या कीट भक्षी पादप कहते हैं। और उदाहरण आपके हैं घटपर्णी पादप, वीनस फ्लाई ट्रैप पादप या फिर पिचर प्लांट और वीनस फ्लाई ट्रैप। अब इस तरह के जो प्लांट होते हैं वो उसी इंसेक्ट्स पर निर्भर करते हैं अपने न्यूट्रिएंट्स के, क्योंकि उनकी सॉइल जो होती है वो भी इस तरह की नहीं होती कि वो स्पेशल टाइप के जो न्यूट्रिएंट्स हैं जो प्लांट्स को एक ज़रूरत होती है वो प्रोवाइड कर दे। इस वजह से ऐसा होता है कि ये इंसेक्टिवरस प्लांट कहलाते हैं बच्चों।
सेम कुछ क्वेश्चंस दिए हुए बच्चों, जरा देख लेते हैं कि पहला क्या है कि एक पैरासाइटिक प्लांट का नाम बताइए जो पीले रंग के दुर्बल तने वाले किसी पादप पे चढ़ता है, तो वो है कस्कोटा या अमरबेल बच्चों। फिर है write some example of insectivorous plant, कीटभक्षी पादप के उदाहरण लिखिए, तो ये है कीटभक्षी पादप के उदाहरण। फिर है why do insectivorous plant eat insect, यानी जो कीटभक्षी पादप कीटों का भक्षण क्यों करते हैं, तो वो किस लिए करते हैं, अपनी डेली जो न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने के लिए, यानी पोषक तत्वों के अभाव में ऐसा करते हैं, जरूरी नहीं वो अपनी मनमर्जी से करते हैं। एक पूरा पूरा सिस्टम बना हुआ है जिस सिस्टम के अनुसार उन्हें ज़रूरत की वजह से ऐसा कर रहे हैं वो। फिर आपका which type of mode of nutrition is use by parasitic plant and insectivorous plants, यानी परिजीवी व कीटभक्षी पादप द्वारा किस प्रकार के पोषण का उपयोग किया जाता है, तो यह हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition है बच्चों, विषमपोषी वाला Nutrition है आपका, ठीक है बच्चों। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब तक हमने देखा क्या कि एक दूसरे पे जीवित रह रहा है पेड़ पौधे पे, तो परिजीवी हो गया। उसके बाद कीड़े मकोड़ों को खा रहा है तो इंसेक्टिवरस या कीटभक्षी हो गया। अब बात आती है मृतजीवी की, सेप्रोट्रॉपिक जो से मोड ऑफ Nutrition कहते हैं बच्चों। सेप्रोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition क्या होता है, बेसिकली जब कोई प्लांट किसी मरे हुए या डेड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म पे ग्रो करता है तो उसे हम कह देते हैं सेप्रोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition बच्चों। आपने कई बार देखा होगा जहाँ पे कूड़ा वगैरह पड़ा रहता है रेनी सीजन में बहुत सारे जो है, तो वहाँ पे आपको मशरूम जैसे जो सिंपल प्लांट्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं। इसे ही हम कहते हैं मृतजीवी या सेप्रोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition के प्लांट। इसमें आपका फंगी, मशरूम, ब्रेड मोल्ड्स और ईस्ट आते हैं, यानी कि कवक, छक जो आपके ब्रेड वो ब्रेड मोल्ड होते हैं और ईस्ट होते हैं, ये सारे के सारे आते हैं बच्चों। ये क्या करते हैं, the mode of nutrition in which organism take in nutrition from dead and decaying matter is called saprotrophic mode of nutrition and such organisms are called saprotrophic mode of nutrition and saprotrophs. यानी कि वह पोषण की प्रणाली जिसमें जीव मृत एवं विघटित जीवों के पदार्थों से अपना जो तत्व, पोषक तत्वों की प्राप्ति करता है उसे मृतजीवी पोषण प्रणाली कहते हैं, और इस तरह के जीवों को जो होते हैं वो कहलाते हैं मृतजीवी बच्चों। अब आपने अक्सर देखा होगा कि इस तरह के जो पदार्थ हैं वो आपके कहाँ पे मिलते हैं, जो सड़े गले चीज़ें हैं उन पे मिलते हैं बच्चों, ठीक है। एक एक्टिविटी छोटी सी दी हुई है इसमें कि आप क्या कर सकते हैं, ब्रेड के ऊपर थोड़ा सा पानी रख करके छोड़ दीजिए उसे, जब वो सड़ने करने लगेगा तो उसे फंगस हो जाएगी, ठीक है, कवक जिसे बोलते हैं बच्चों, तो उसके बारे में बताया हुआ है आपको। अब बात आती है कि हमने क्या देखा हमने शुरुआत की थी कहाँ से? पैरासाइटिक मोड ऑफ Nutrition से, परिजीवी से। उसके बाद हमने देखा इंसेक्टिवरस को यानी कीटभक्षी को, उसके बाद मृतजीवी देख लिया यानी सेप्रोफाइटिक देख लिया। अब बात आती है सिम्बायोसिस की, सहजीवी की। बच्चों सहजीवी की जब हम बात करते हैं तो सहजीवी वह जीव हैं जो एक दूसरे के साथ मिलकर रहते हैं, यानी एक दूसरे से मिलकर के एक दूसरे के साथ रहते हैं, वो कहलाते हैं सहजीवी बच्चों। अब इसमें सबसे पहला जो चीज़ है वो क्या है कि जो सहजीवी बनेगा यानी सिम्बायोसिस जो करेगा वो अपना फूड और शेल्टर और न्यूट्रिएंट यानी अपना आवास, पोषक तत्व और खाना सब बांटेगा, उसी को सहजीवी कह सकते हैं बच्चों। और इस तरह के प्लांट को हम क्या कहते हैं? सिम्बायोटिक प्लांट्स, यानी प्रोसेस को, रिलेशनशिप को कहते हैं सिम्बायोसिस या सहजीवी। और जो प्लांट्स होते हैं उसे कहलाते हैं सिम्बायोटिक प्लांट यानी सहजीवी पादप। अब इसमें आपको क्या कर-, देखने को मिलेगा बच्चों, जो प्लांट्स होते हैं उसमें फंगस और Nutrition जो उनसे मिलता है, कुछ प्लांट्स को इस तरीके से मिलता है। और एक इसमें आपको देखने को मिलेगा कौन सा, Nutrition involving symbiosis occurring plants and called lichens और एल्गी के बीच में, लाइचन्स और एल्गी के बीच में इस तरह का आपको सिम्बायोसिस मिलने को मिलेगा। क्योंकि एक है कैसा, एक है नॉन ग्रीन प्लांट यानी कि ग्रीन प्लांट नहीं है, दूसरा है ग्रीन प्लांट। एक अपना खाना खुद बना सकता है, दूसरा नहीं बना सकता, तो इस वजह से ऐसा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, फंगस और लाइचन के बीच में जब हो रहा है बात, तो फंगस क्या करती है, फूड और शेल्टर और मिनरल प्रोवाइड करती है एल्गी को, और एल्गी फंगस को खाना देती है बच्चों, ठीक है। तो ये बेसिकली चीज़ें हो रही हैं। अब इसके भी क्वेश्चन है, कुछ बेसिक बेसिक क्वेश्चन है। डैश और डैश कवक हमारे लिए उपयोगी हैं, तो ये आपको देखने को मिलेगा कौन-कौन से कवक हमारे लिए उपयोगी हैं। तो बच्चों इसमें क्या आएगा आपका, मशरूम और ईस्ट, ठीक है, मशरूम और ईस्ट आएगा बच्चों इसमें। फिर है the leather objects that are left in hot and humid weather for long time are spoiled due to the growth of, यानी कि चमड़े की वस्तुएँ जो लंबे समय तक गर्म और नर्म मौसम में छोड़ी जाती हैं वह डैश के कारण खराब हो जाती है। तो वो किसके कारण खराब हो जाती है बच्चों, वो आपकी फंगस के कारण ही खराब हो जाती है, ठीक है, कवक के कारण खराब हो जाती है। फिर है in lichens the chlorophyll containing partner is an dash, यानी लाइकन में क्लोरोफिल युक्त भागीदार डैश है, वो कौन सा है बच्चों, एल्गी है, ठीक है। और आखिरी आपका what do you understand by symbiosis, explain with an example. सहजीवी संबंध से आप क्या समझते हैं और इसे एक उदाहरण के साथ समझाइए। तो सहजीवी संबंध क्या है, जब कोई प्लांट अपना फूड, शेल्टर और न्यूट्रिएंट्स को शेयर करता है किसी दूसरे प्लांट्स के साथ, तो उसे क्या कहते थे, सिम्बायोसिस या सहजीवी संबंध। और इसके एग्जाम्पल है आपका फंगस और एल्गी या फिर लाइचन्स और एल्गी बच्चों।
ठीक है, तो बच्चों ये हो गया आपका ये वाला पार्ट कंप्लीट वीडियो का। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.